तो दोस्तों मैं हूं बिहार के अरवल जिले में और गांव का नाम है क्याल और यहाँ पे एक गाय ने चार बच्चा दिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक दो तीन और वहाँ पे एक चार। तो आइए मैं ये चार बच्चों को भी पूरा बढ़िया से दिखाता हूँ। ये फर्स्ट टाइम हम लोगों ने तो फर्स्ट टाइम देखा है, पता नहीं आपने फर्स्ट टाइम या कभी देखा हो एक गाय का चार बच्चा। तो आइए इनके ऑनर से मिलवाता हूँ और पूरी इस गाय के बारे में जानकारी देता हूँ कि ये कैसे संभव हुआ, कैसे चार बच्चा दिया और इससे पहले भी इसने दो बच्चा दिए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक बछिया को, जो कि इसका जुड़वा वाला जो था वो एक्सपायर कर गया, इनका कहना है। तो ये यहाँ पे एक पहले से 2020 में 2020 में जब इसने इस उस गाय ने बच्चा दी थी तो दो दी थी, एक बछिया था और एक बछड़ा था, जो दोनों बछिया ही थी।
ये दो हज़ार बीस का है। नहीं दोनों बच्ची थी।
तो दोनों बछिया थी और एक बछिया बच रही है। तो आइए मैं मिलवाता हूँ यहाँ के ऑनर से। उससे पहले कहूँगा अगर हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन भी दबाएं ताकि आपको इस तरह का वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। सबसे पहले मैं बछिया को दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे एक बछड़ा है मात्र, ये यहाँ पे आप देख सकते हैं।
बाछा है।
हाँ, ये बाछा है और बाकी तीन बछड़ी है।
बाछा वो बाछी बाछी वो बाछी।
यहाँ पे आपको क्लियरली पता चल रहा है, देख सकते हैं ये बछड़ी है, यहाँ पे ये भी बछड़ी है और वहाँ पे वो बछड़ी है।
ये बाछी है। वो भी बाछी है और वो भी बाछी है।
और गाय थोड़ी कमज़ोर होने की वजह से बैठी हुई है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो चचा सबसे पहले आप इस गाय के बारे में बताइए, गाय कहाँ से खरीद कर लाए थे, कितने दिन की है?
ये गाय हमारा घर का था। इसकी हाँ बच्चा से इसको हम रखे हैं।
बच्चा बच्चा से मतलब आप रखे हुए हैं? ओके, कितने बार बच्चा दिया आपके यहाँ?
ये बच्चा मेरे के यहाँ सातवां बार दे रहा है।
ये सातवां बार दी है।
हाँ।
पांच बार इसका एक एक बच्चा था, छठा में दो बार दो बच्चा दिया,
हाँ एक एक बच्चा था। नहीं पाँचवा में दो बच्चा।
पांचवा में दो बच्चा, छठा में एक अच्छा,
हाँ छठा में एक बच्चा और सातवां में फिर यही चार बच्चे।
चार बच्चा में तीन बाछी।
तीन बाछी एक बच्चा।
गाय का कमजोर होने की वजह से थोड़ा प्रॉब्लम आ रहा है। आपको ऐसा लग रहा है कि ये चारों बच्चा पाल पाएगी?
हाँ।
पाल लेगी
हाँ पाल लेगी क्या है कि पाँच के जी इसका दूध है।
एक टाइम का?
हाँ एक टाइम का।
अच्छा, ये बहुत मतलब समझिए कि नसीब वाले के यहाँ ऐसा होता है। फर्स्ट टाइम मुझे खुद अच्छा लगा सुनकर, जब मैं सुना कि एक गाय ने चार बच्चा दिए, मैं खुद चला आया देखने के लिए। तो आपको कैसा अनुभव हो रहा है
ना ना बड़ी खुशी की बात है लोग आ रहे हैं कम से कम दो हज़ार आदमी कल से आ चुके हैं।
आपके पास देखने के लिए?
हाँ यहाँ पे अरवल आपको ये दूध उत्पादन के लोग हैं।
सुधा केंद्र वाले,
हाँ वो भी लोग आए हुए थे कल पाँच आदमी से।
अच्छा, वहां से भी लोग आए देखने के लिए, सिर्फ ये गाय के बच्चे को कि चार बच्चा।
हाँ वो हाँ देखने के लिए। बस हाँ चार बच्चे बच्चे देखने सब आए थे।
हाँ, और बच्चा चारों के चारों ठीक है। टाइम से पहले दी है या टाइम पूरा इसका नौ महीने कंप्लीट हुए थे?
नहीं कम से कम बाईस दिन पहले दिया है।
बाईस दिन बच्चा पहले दिया है। ग्रोथ में तो ज्यादा कुछ कमी नहीं है बच्चे का, आप देख सकते हैं। वेट की बात करें तो समथिंग 20 से 22 केजी का बच्चे का वेट होगा। और समझ आइए चार बच्चा है तो एक पेट के अंदर 80 केजी बच्चा का वेट हो गया, जो कि नॉर्मली अगर एक बच्चा आता है तो 30 से 35 केजी हमारे यहाँ आता है। तो ये पेट जब बच्चा देने से पहले काफ़ी प्रॉब्लम होता था, कुछ समझ में आता था आपको कि इतना बच्चा हो सकता है?
नहीं नहीं, खाने के लिए खाता था वो, पूरा देखने में लगता था कि पूरा मस्त है। हम लोग जब खिलाते थे ना तो एक साइड तो इसका बच्चा की वजह से पूरा टाइट रहता था, एक जगह थोड़ा सा खाता था लगता था कि पूरा मस्त है।
हाँ, आपको ऐसा एहसास था पहले से कि ये चार बच्चा देगी?
नहीं, दो का हमेशा हमको हो चुका था।
दो का, क्योंकि एक बार दे चुकी थी।
हाँ, एक बार दे चुका था, जिस तरह से पेट देख रहे थे उसमें से हमको लगा कि दो ही बच्चा देगा।
हम्म हम्म। आपको ऐसा एहसास था कि दो बच्चा देगी, लेकिन इसने तो रिकॉर्ड तोड़ दिया चार बच्चा देकर।
हाँ, रिकॉर्ड तोड़ दिया है।
तो दोस्तों मैं गाय को नज़दीक से दिखाता हूँ, जैसा कि चचा ने बताया कि ये सातवीं बार बच्चा दी है, तो आप समझ सकते हैं थोड़ा कमज़ोर एक किसान के पास गाय रहती है घर के लिए यूज़ करने के लिए जब किसान रखता है। और इस मौसम में अक्सर आपको जो बारिश और ठंडी का मौसम आने से पहले जो मौसम होता है, मक्खी का मौसम बोल सकते हैं आप, इसमें अक्सर जानवर जो है पशु कमज़ोर हो जाती है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़ी कमज़ोर होने की वजह से थोड़ा प्रॉब्लम आ सकता है ये बच्चों को इनके। तो अभी कैसे पिला रहे हैं इनका दूध चारों बच्चे को पिलाने के लिए?
हम बाहर से खरीद के ला रहे हैं।
बाहर से दूध खरीद रहे हैं। ओके, तो इनको अभी जो पालन पोषण हो रहा है, बच्चे का दूध जो है बाहर से पिलाया जा रहा है, इसका वजह यह है कि थोड़ी कमज़ोर होने की वजह से आ, कब से बैठी हुई है, नहीं उठना चाह रही है?
ये तो कल करीब करीब हाँ, बच्चा देने के बाद कम से कम तीन घंटा खड़ा रहा।
बच्चा देने के बाद उठी थी? अच्छा,
ये आठ बजे रात में लोग कहे कि इसे खेड़ी गिरेगा जब बैठेंगे लोग ना, खेड़ी गिरने के लिए लोग कहे कि बैठने दीजिए तो गिरेगा।
खेड़ी भी गिरा दी है? हाँ हाँ।
उसके बाद वो जो गिरा से ऐसे हो गया, पधा लगा हुआ रह गया, तो थोड़ा सा मुड़ी इसको इस, इस साइड से हो गया, तो उसी में पड़ गया ये।
अच्छा। हम्म।
उसके बाद फिर इसको पैर उठ चलाया, उठ नहीं हो रहा था। और वही जो बतौर इसका जो अथी था,
बच, जेर जो गिराना था खेड़ी,
हाँ वो सब अलग अलग था। सब
फिर गिरा दी, मतलब आराम से खेड़ी तो गिराने में कोई दिक्कत नहीं आया, खेड़ी गिरा दी।
ना सुबह आज है करीब करीब कुछ तो दिक्कत हुआ। डॉक्टर हाँ डॉक्टर साहब थे,
खेड़ी गिराने में थोड़ा बहुत दिक्कत हुआ।
तीन हिस्सा आ गया था।
तीन ही से आ गया था।
अच्छा, तो एक हिस्सा हाथ लगा के निकलवाए हैं?
ना बाहर से धर के।
नहीं, बाहर से इसे पकड़ के हाँ सहारा दे
अच्छा, हल्का सा हल्का सा सहारा दे के निकाले हैं, तो उससे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। अभी डॉक्टर साहब आने के बाद क्या बोले?
कहे कि ठीक है कैल्शियम चढ़ा देते हैं। कल शाम के भी आए थे, बच्चा देने के बाद आए थे वो, तो दो
अच्छा। हम्म हम्म। क्या कुछ हालत बताए होंगे कि कोई दिक्कत नहीं है ऐसा?
ना ना ये कहे कोई दिक्कत नहीं है।
मुझे भी जहाँ तक हम लोग देख पा रहे हैं, ये बच्चा चार बच्चा निकालना इतना आसान बात नहीं है। आ, बच्चा देने की वजह से थोड़ा वीकनेस आया है गाय के अंदर, वो मुझे लगता है कि शायद शाम तक या कल तक दर्द दर्द वगैरह से।
हाँ दर्द दर्द वगैरह से है थोड़ा हाँ से ही से परेशान है थोड़ा।
ओके, बहुत बहुत शुक्रिया। तो दोस्तों कैसा लगा आपको चारों बच्चा, कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो बढ़िया लगा हो तो लाइक शेयर जरूर कर दें। Thanks for watching. Moradabad में एक ऐसा ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट खुला है जहां पे आप तीन महीने की ट्रेनिंग लेके आप एक अच्छा अनुभवी फार्मर बन सकते हैं। गाय पालना चाहते हो या सर्टिफिकेट के लिए, सर्टिफिकेट से बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, जैसे कि आप अगर गवर्नमेंट से कोई भी जॉब निकलता है वेटनरी में नीचे दर्जे का, तो आपको वहाँ पे नौकरी मिल सकती है। तीन महीने की ट्रेनिंग में आपको प्रैक्टिकल थ्योरी सभी चीज़ बताया जाता है। मुरादाबाद में ये रेलवे स्टेशन से लगभग तीन किलोमीटर दूरी पे ये स्थित है।
आपको गवर्नमेंट से टाई अप है और गवर्नमेंट से एक सर्टिफिकेट दी जाती है, तीन महीना जैसे ही आपका कंप्लीट हो जाएगा। इसका कुछ चार्ज होगा, रहना खाना आपको दिया जाएगा काफ़ी बढ़िया फैसिलिटीज़ के साथ। किसी तरह का कोई दिक्कत आता है तो आप बेझिझक मुझे कमेंट कर सकते हैं या फिर या फिर मेरा नंबर है तो आप व्हाट्सअप कर सकते हैं। अभी तक वहाँ पे हमारे बिहार, झारखंड, यूपी जो भी हमारे सब्सक्राइबर हैं, हमारे व्यूअर्स, हमारे चैनल को देखकर लगभग 100-200 बच्चे ट्रेनिंग ले चुके हैं और बहुत सारे लोगों का कमेंट रहता है। पर्सनली मुझे पूछते हैं कि आज़ाद भाई कैसा रहेगा आपका पर्सनली, तो मैं बताना चाहूँगा वहाँ पे किसी तरह का कोई दिक्कत नहीं है। बहुत सारे लोगों ने सीखा है और अच्छा सीख रहे हैं वहाँ से। तो आप भी अगर ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो आप बेझिझक ले सकते हैं। आप वीडियो में नंबर दे दे रहा हूँ ताकि आप उनसे संपर्क करके पूरी जानकारी ले सकते हैं। करा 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 सहारा था
अभी तक इसको कभी पंखा में नहीं रखे, इसे इसके वजह से इसको नहीं रखा।
ना रख सकते हैं, कोई दिक्कत ना है। वाह बढ़िया, चारों हो जाती खड़ा। ए करूँ तो हो उस्ताद, करूँ तो
हाँ वो करता है। हो जाएगा सब, ये भी हो जाता है।
उठा।
खड़ा हो।
पैरवा में से निकल पाऊँ ना।
एने आवला ना।
हाँ
निकाल फोटो में से निकाल दीजिए ना।
हाँ, खुटवा में से निकाल दा।
इसलिए निकालो।
ऐसे करो, ऐसे रखो।
बड़ा तो ठंडा हो गेलै होतै।
हाँ, उठ जा।
वाह अब बढ़िया लगी था।
रुका, इधर कर दे थोड़ा सा मुंह में।
और तो सुंदर तिराइए जेतै।
हाँ, ऐसा ना। हम्म। छोड़ दो, छोड़ दो, हो जाता बा।
पीने के लिए कर रहा है।
ओकरा धर खड़ा करके दू गो बड़वा हाँ।
चार हो तो मेमना हो।
कमजोर है थोड़ा सा।
पनिया तनी दिहा एकरा दूधवा हो हल्का हरा हरा।
रोज हो न हम। हर हर। सबसे तो कमजोरी है।
हम्म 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 हम्म।